Daily Current News में अभी की खबर है, दुनिया का पहला मस्तिष्क प्रत्यारोपण। हाल ही में ब्रिटेन के किशोर Oran Knowlson मिर्गी के दौरे को कम या रोकने के लिए brain implant लगाने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति बन गए हैं। इनके मस्तिष्क में Deep Brain Stimulation device लगाई गई है। इस device के लगने से Knowlson के दिन के समय होने वाले दौरे 80% तक कम हो गए हैं। 3.5 सेंटीमीटर वर्गाकार और 0.6 सेंटीमीटर मोटाई वाले इस उपकरण को शल्य चिकित्सा द्वारा मस्तिष्क में प्रत्यारोपित किया गया और स्क्रू की मदद से इसे स्थिर किया गया है। बता दें कि neurostimulator द्वारा मस्तिष्क को लगातार विद्युत आवेग भेजे जाते हैं, जिससे असामान्य दौरा पैदा करने वाले संकेतों को रोका जाता है। चलिए अब जानते हैं Deep Brain Stimulation के बारे में। यह एक वैकल्पिक शल्य प्रक्रिया है। इसमें इलेक्ट्रोड को मस्तिष्क के कुछ क्षेत्रों में ट्रांसप्लांट किया जाता है जो विद्युत आवेग उत्पन्न करते हैं। ये इलेक्ट्रोड मस्तिष्क के असामान्य गतिविधियों को नियंत्रित करते हैं। इसका उपयोग पार्किंसंस और अन्य न्यूरोलॉजिकल मूवमेंट डिसऑर्डर के लिए भी किया जाता है। इस device का उपयोग बचपन में होने वाली मिर्गी के लिए किया जा चुका है, जिसे अब तक मस्तिष्क के बजाय छाती में रखा जाता था और इसके तारों को मस्तिष्क के प्रभावित क्षेत्र से जोड़ा जाता था। डीएसबी को वायरलेस हेडफोन की मदद से रिचार्ज भी किया जा सकता है। एक neurostimulator की कीमत लगभग 12 लाख रुपए है। चलिए अब जानते हैं मिर्गी या Epilepsy के बारे में। यह स्थिति व्यक्ति में बार-बार दौरे आने के कारण बनती है। इसमें व्यक्ति को हाथ पैरों में झटके, अस्थायी भ्रम, घूरने की स्थिति या मांसपेशियों में अकड़न महसूस होती है। लगभग 50% मामलों में इस बीमारी के लक्षण पहचान में नहीं आते हैं। वहीं सिर में चोट, मस्तिष्क में ट्यूमर, मेनिनजाइटिस जैसे कुछ संक्रमण या आनुवांशिकी के कारण भी किसी व्यक्ति को मिर्गी के दौरे आ सकते हैं। एक अध्ययन के अनुसार भारत में प्रति 1000 लोगों में से 3 से 12 लोग मिर्गी से पीड़ित हैं, जिसमें 30% मरीजों द्वारा इसके इलाज को नजरअंदाज किया जाता है। मिर्गी के इलाज के लिए डॉक्टरों द्वारा पहले दौरे रोधी दवाइयों और कीटोजेनिक आहार का उपयोग किया जाता था। कीटोजेनिक आहार में वसा अधिक और कार्बोहाइड्रेट कम होता है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Deep Brain Stimulation के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये एक शल्य प्रक्रिया है जिसमें इलेक्ट्रोड को मस्तिष्क के कुछ क्षेत्रों में ट्रांसप्लांट किया जाता है। दो, हाल ही में इसका प्रयोग मिर्गी के दौरे को नियंत्रित करने के लिए किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।